हेलो फ्रेंड्स, जैसे जैसे आपका एग्ज़ाम नज़दीक आ रहा है, मैंने सोचा क्यों ना मैं एग्ज़ाम रिलेटेड वीडियो बनाऊं। सो इन दिस वीडियो मैं आप लोगों को POLITICS IN INDIA SINCE INDEPENDECE book की पहला लेसन का इम्पोर्टेंट टॉपिक एक्सप्लेन करूंगी। तो आज का लेसन है challenges of nation building. So let's start. Dear friends, एक रिक्वेस्ट करना चाहूँगी, इस वीडियो को बिगिनिंग से एंड तक पूरा देखें, सुने और समझे। जब 1947 14th 15th अगस्त के मध्यरात्रि में भारत को इंडिपेंडेंस मिला, तब उस रात्रि को भारत के पहला प्रधानमंत्री जवाहरलाल नेहरू जी ने कॉन्स्टिट्यूएंट असेंबली का स्पेशल सेशन में जो भाषण दिया वो था फेमस ट्राइस्ट विथ डेस्टिनी। इस फेमस ट्राइस्ट विथ डेस्टिनी का अर्थ है to make a deal secretly with your destiny, यानी कि बहुत वर्ष भाग्य से सौदा करके आया भारत और अभी अपनी प्रतिज्ञा पूरी करने का समय आया। जिस घड़ी के लिए इंडिया के जनता प्रतीक्षा कर रहे थे और बहुतों ने जितने आवाज़ उठाए थे, उन सब का दो ही लक्ष्य था। One, that after independence we shall run our country through democratic government, and two, that the government will be run for the good of all, particularly the poor and the socially disadvantaged group. एक था स्वतंत्रता के बाद भारत में लोकतांत्रिक सरकार होगा और दूसरा था वो सरकार सर्वों का कल्याण करेगा, पर्टिकुलरली गरीब और सामाजिक रूप से वंचित ग्रुप का कल्याण करेगा। अब हम पढ़ेंगे लॉन्ग टाइम स्ट्रगल के बाद इंडिया को 15 अगस्त 1947 में जब इंडिपेंडेंस मिला, तब इंडिया को बहुत सारे समस्या ने घेर लिया, जैसे poverty, illiteracy, different diseases, social inequality and injustice etcetera. सारे प्रॉब्लम से छुटकारा पाने के लिए और इस विशाल भारत को पुनर्निर्माण करने के लिए भारत को मेनली तीन चैलेंजेस का सामना करना पड़ा। तीन चैलेंजेस का सामना करना पड़ा।
पहला चैलेंज है establishing unity and integrity amidst diversity. Bharat एक इतना बड़ा दे, देश है जिसमें भिन्न भिन्न जाति, धर्म, भाषा के लोग रहते हैं। ये एक नेशन या कंट्री के हिसाब से लॉन्ग लास्टिंग होगा या नहीं, ये था पहला challenge. And second challenge was to establish democracy. लोकतंत्र का प्रतिष्ठा करना, जहां देश के हर एक सिटीजन्स अपना वोट के द्वारा रिप्रेजेंटेटिव इलेक्ट करके अपना सरकार बना सकेगा। स्वतंत्रता के बाद भारत ऐसे भी parliamentary form of government system अपना लिया। थर्ड चैलेंज था भारत का हर एक क्लासेस ऑफ पीपल का विकास और कल्याण करना। इसके लिए socially, educationally, culturally, economically backward people and religious minorities के लिए स्पेशल प्रोटेक्शन या सुरक्षा का व्यवस्था करना था। और रियल चैलेंज तो था बेरोजगार और गरीबी हटाना और इकोनॉमिक डेवलपमेंट के लिए नए इफेक्टिव पॉलिसीज को अपनाना। अब स्वतंत्र भारत इस चैलेंजेस का सामना कैसे किया, कैसे ये अपनी लक्ष्य अचीव करने के अचीव करने में सक्सेस हुआ, ऐसे सारे क्वेश्चंस का जवाब इस बुक के हर एक लेसन्स के द्वारा आपको मिलते रहेगा। Now we will read partition, displacement and rehabilitation. Partition के बाद विस्थापन और पुनर्वास कैसे हुआ। भारत में हिंदूज और मुस्लिम मेजोरिटी के लोग ज़्यादा था। मोहम्मद अली जिन्ना था मुस्लिम लीग का लीडर। उसने 1940 जनवरी को टू नेशन थियोरी प्रपोज किया था। इधर ब्रिटिश का इधर ब्रिटिश का भी लक्ष्य था डिवाइड एंड रूल पॉलिसी। ये सारे चीज़ें भारत और पाकिस्तान को अलग कर दिया। सो भारत को 1947 15 अगस्त को स्वतंत्रता मिली और पाकिस्तान को मिली 14 14 अगस्त को।
चलो, इंडिया पाकिस्तान का पार्टीशन तो हो गया, लेकिन इस पार्टीशन इंडिया के लिए बहुत सारे प्रॉब्लम और डिफिकल्टीज लेकर आया। वो है, First of all, there was no single belt of Muslim majority areas in British India. There were two areas of concentration, one in the west and one in the east. Firstly, British India में मुस्लिम मेजोरिटी का कोई सिंगल बेल्ट एरिया नहीं था। मुस्लिम मेजोरिटी था सिर्फ ईस्ट और वेस्ट की तरफ, इसलिए ईस्ट एंड वेस्ट दो मुस्लिम मेजोरिटी एरियाज पाकिस्तान को देना पड़ा। वही वेस्ट पाकिस्तान अभी का पाकिस्तान है और ईस्ट पाकिस्तान अभी का बांग्लादेश है। Secondly, not all Muslim majority areas wanted to be in Pakistan. Khan Abdul Ghaffar Khan, the undisputed leader of the northwestern, northwestern frontier province and known as Frontier Gandhi, was staunchly opposed to the two-nation theory. Eventually, his voice was simply ignored and the Northwest Frontier Province was made to merge with Pakistan. सारे मुस्लिम मेजोरिटी एरियाज पाकिस्तान का अधीन होना नहीं चाहा। उसमें से एक था नॉर्थ वेस्ट फ्रंटियर प्रोविंस, जिसका लीडर था खान अब्दुल गफूर खान, जो फ्रंटियर गांधी के नाम से जाना जाता है और जाना जाता था। वो टू नेशन थ्योरी का संपूर्ण विरोध किया, परंतु उनका विरोध को इग्नोर किया गया और north north west frontier province के, प्रोविंस को पाकिस्तान के साथ जुड़ा गया। थर्ड प्रॉब्लम था दो मुस्लिम मेजोरिटी प्रोविंस पंजाब और बंगाल, ये दो राज्यों में कुछ कुछ एरिया नॉन मुस्लिम मेजोरिटी का था, इसीलिए पंजाब और बंगाल के बहुत लोगों का पता नहीं चला था कि वो लोग असल में भारत का नागरिक होगा ना पाकिस्तान का नागरिक होगा। फोर्थ प्रॉब्लम था बॉर्डर एरिया में दोनों देश का बॉर्डर एरिया में दोनों देश का माइनॉरिटीज पर अटैक।
वो था पाकिस्तान में हिंदूज एंड सिख और इधर इंडिया में लाखों मुस्लिम्स अपना जन्मभूमि में ही विदेशी जैसा रहने लगा। ऐसा धर्मीय पागलपन, ऐसा धर्मीय पागलपन ही दोनों देश के बीच पॉलिटिकल क्राइसिस या प्रॉब्लम का जन्म दिया। अब हम पढ़ेंगे इंडिया पाकिस्तान पार्टीशन का परिणाम और कॉन्सिक्वेंसेस। पहला परिणाम था There were killings and atrocities on both sides of the border in the name of religious in the name of religion. People of one community ruthlessly killed and maimed people of the other community. Partition का वजह से दो देश का रिफ्यूजीज एक दूसरा देश पार होते समय ऑलमोस्ट दस लाख लोगों का मृत्यु हुआ। धर्म के नाम पर एक दूसरा संप्रदाय को निष्ठुरता से हत्या किया। नंबर टू परिणाम था forced to abandon their homes and move across borders, people went through immense sufferings. Minorities on both sides on the border fled their home and often secured temporary shelter in refugee camps. Refugees को अपना घर बारी छोड़ने के लिए जुल्म किया गया था। माइनॉरिटीज अपना घर छोड़ के रिफ्यूजीज कैंप में जाकर रहा। एंड नंबर थ्री परिणाम था they were often attacked, killed or raped. Thousands of women were abducted on both sides of the border. They were made to convert in the religion of the they were made to convert to the religion of the abductor and were forced into marriage. महिलाओं को बलात्कार किया गया था, मारा गया था। हजार हजार महिलाओं को अपहरण करके जोर जबरदस्त धर्म बदलाने के लिए, धर्म बदलने के लिए, शादी करने के लिए मजबूर किया गया था। पार्टीशन का फोर्थ परिणाम था many children were separated from their parents. Those who didn't manage to cross the border found that they had no home. बहुत सारे बच्चों को माँ बाप से सेपरेट किया गया। जो बॉर्डर क्रॉस करने नहीं सका उसको घर बाड़ी खोना पड़ा।
अभी हम पढ़ेंगे integration of princely states. British शासन काल में जितने देशी राज्य था, उन देशी राज्यों को भारत के साथ कैसे शामिल किया गया। प्रिंसली स्टेट्स माना देशी राज्य। ब्रिटिश इंडिया में कुल 565 देशी राज्य था। हैदराबाद, कश्मीर, जोधपुर, मणिपुर, जूनागढ़, गुजरात एक्सेट्रा ये देशी राज्य का नाम था। इसमें से हैदराबाद सबसे बड़ा राज्य था। इन देशी राज्यों में ब्रिटिश डायरेक्ट शासन करते थे और लोगों का कई डेमोक्रेटिक राइट्स नहीं था। सेंट्रल गवर्नमेंट इन राज्यों का शासन राजाओं के माध्यम से करता था। ब्रिटिश ये भी घोषणा किया था कि ब्रिटिश भारत छोड़ने के बाद देशी राज्य समूह चाहे तो इंडिपेंडेंट रह सकता है, नहीं तो इंडिया या पाकिस्तान के साथ शामिल हो सकता है। इसलिए हैदराबाद, जम्मू एंड कश्मीर, मणिपुर एक्सेट्रा राज्यों के शासकों स्वतंत्र होकर रहने का इच्छा प्रकट किया। उस समय इंडिया का होम मिनिस्टर था सरदार वल्लभ भाई पटेल। वह देशी राज्यों के शासकों के साथ बातचीत करके बहुत राज्यों को इंडिया के साथ शामिल करवाया। इन देशी राज्यों को भारत के साथ शामिल करने के लिए गवर्नमेंट तीन तरीके से सोच विचार किया था। वो था, फर्स्टली, देशी राज्यों के अधिकतर लोग इंडिया के साथ शामिल होना चाहा। सेकेंडली, गवर्नमेंट इन राज्यों को ऑटोनॉमी यानी कि स्वायत्त शासन देने के लिए भी रेडी था। एंड थर्डली, गवर्नमेंट इंडिया का अखंडता रक्षा और सीमा क्षेत्रों का एकीकरण करना चाहा। ये तीन था गवर्नमेंट अप्रोच देशी राज्यों को भारत के साथ शामिल करने के लिए। लेकिन प्रॉब्लम हुआ हैदराबाद, मणिपुर आदि राज्यों के साथ। ये देशी राज्यों भारत के साथ शामिल होना नहीं चाहा, जैसे कि हैदराबाद। हैदराबाद का निजाम था एक कट्टर मुस्लिम, लेकिन वहाँ का प्रजा अधिकतर हिंदू था। वहाँ के लोग निजाम के निष्ठुर शासन पर दुखी था।
इसीलिए उन्होंने निजाम के विरुद्ध विद्रोह किया। निजाम इस विद्रोह को रोकने के लिए पैरामिलिट्री फोर्स अपॉइंट किया। ये पैरामिलिट्री फोर्स जगह जगह पर हत्या, लूटपाट, बलात्कार आदि करने लगा। तब सेंट्रल गवर्नमेंट हैदराबाद के परिस्थिति को कंट्रोल करने के लिए मिलिट्री भेजा और अंत में निजाम खुद को सरेंडर किया और हैदराबाद इंडिया के साथ शामिल हुआ। अब आइए जानते हैं मणिपुर का इच्छा क्या था। स्वतंत्रता के कुछ दिन पहले मणिपुर के महाराजा बुधा चंद्र सिंह इंडिया के साथ शामिल होना चाहा, लेकिन जनता के प्रेशर में मणिपुर में कॉन्स्टिट्यूशनल मोनार्की प्रतिष्ठा करने के लिए इलेक्शन कराया on the basis of universal adult franchise, यानी कि सार्वजनीन प्राप्तवयस्क भोटाधिकार के आधार पर। और मणिपुर ही पहला स्टेट था जहां फॉर द फर्स्ट टाइम प्राप्तवयस्क भोटाधिकार यानी कि यूनिवर्सल एडल्ट फ्रेंचाइज का बेसिस में और आधार पर इलेक्शन हुआ। उधर मणिपुर के लेजिस्लेटिव असेंबली में मणिपुर इंडिया के साथ शामिल होगा या नहीं, इस सवाल पर वितर्क चल रहा था। कांग्रेस को छोड़कर कोई भी पार्टी इंडिया के साथ शामिल होना नहीं चाहा। अंत में मणिपुर के महाराजा बिना पूछे 1949 सितंबर महीने में भारत के साथ शामिल होने का एग्रीमेंट में दस्तखत किया। अब हम पढ़ेंगे रीऑर्गेनाइजेशन ऑफ स्टेट्स, भाषा के आधार पर राज्यों का पुनर्निर्माण और पुनर्गठन। स्वतंत्रता के तुरंत बाद भारत केवल partition and integration of princely states का चैलेंजेस का चैलेंजेस सामना करना ही Nation Building का काम समाप्त नहीं हुआ था। भारत का तीसरा चैलेंज का जो सामना करना पड़ा, भारत को तीसरा चैलेंज का जो सामना करना पड़ा वो था लैंग्वेज के आधार पर हर एक राज्य को रीऑर्गेनाइज करना और ऐसा पुनर्गठन पॉलिटिकल और हिस्ट्रिकल विचारों के आधार पर किया गया था।
During colonial rule, the state boundaries were drawn either on administrative convenience or simply coincided uh, with the territories annexed by the British government. British Bharat शासन करते समय अपनी सुविधा के लिए सारे देश को कुछ छोटा-छोटा राज्यों में भाग कर लिया था। Our national movement had rejected these divisions as artificial and had promised the linguistic principle as the basis of formation of state. परंतु स्वतंत्रता के बाद नेशनल लीडर्स लोग सारे भारत को फिर से लैंग्वेज और कल्चरल के कल्चर के आधार पर गठन करना चाहा। उन लोगों ने यह भी सोचा कि ऐसा करने से कुछ विघटन हो सकता है, इसीलिए our leaders our leaders felt that carving out states on the basis of language might lead to disruption and disintegration. इसीलिए वे लोग इस विषय को पोस्टपोन कर दिया था पोस्टपोन कर दिया था। The central leadership decided to postpone the matters. This decision of the national leadership was challenged by the local leaders and the people. Protest began in the Telugu speaking areas of the old Madras province, which included present day um, Tamil Nadu, parts of Andhra Pradesh, Kerala and Karnataka. लेकिन उन लोगों का ऐसा डिसीजन को लोकल लीडर्स और जनता ने विरोध किया। मद्रास राज्य के अंतर्गत आंध्र प्रदेश, केरला एंड कर्नाटक के तेलुगु भाषी जनता आंध्र प्रदेश राज्य गठन का मांग किया। Potti Sriramulu, a Congress leader of Andhra Pradesh, indefinite fasting करके 56 डेज के बाद डेथ हो गया। ये घटना परिस्थिति को और भी उत्तेजित कर दिया। अंत में prime minister separate Andhra Pradesh राज्य गठन का अनाउंस किया इन 1952 दिसंबर महीना में।
इसके बाद सेंट्रल गवर्नमेंट ने स्टेट्स रीऑर्गेनाइजेशन कमीशन अपॉइंट किया 1953 में। इस कमीशन के रिपोर्ट के आधार पर 1956 में स्टेट रीऑर्गेनाइजेशन एक्ट पास हुआ। धीरे धीरे ये एक्ट 14 स्टेट्स और 6 यूनियन टेरिटरीज टेरिटरीज को पुनर्निर्माण किया। अब ये देखिए 14 states and 6 union territories के नाम। Now what was the impact और effect of state reorganisation? Number one, linguistic states and the movements for the formation of these states changed the nature of democratic politics and leadership in some basic ways. State reorganization Bharat के डेमोक्रेटिक बेस को अधिक मजबूत किया। Number two, the path to politics and power was now open to people other than the small English speaking elite. Bharat की राजनीति और क्षमता यानी कि पॉलिटिक्स एंड पावर्स कुछ इंग्लिश स्पीकिंग धनी लोगों के हाथों में नहीं होकर जनता के पास आया। Number three, linguistic reorganisation also gave some uniform basis to the drawing of state boundaries. Third, state reorganisation के कारण राज्यों का सीमा या बाउंड्रीज को एक समान आधार पर खींचा गया। Number four, state reorganisation strengthened the national unity. State reorganisation यानी कि राज्यों के पुनर्निर्माण strengthened the national unity in diversity, विविधता में एकता को मजबूत किया। तो यही था स्टेट रीऑर्गेनाइजेशन का इफेक्ट और इम्पैक्ट।